नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का कृष्ण कुंजी में श्री कृष्ण स्वयम्भी महा भारत रोप न सके इस बात पर महा मुनी उत्तंक को बड़ा प्रोधा रहा था दैव योग से भगवान श्री कृष्ण उसे दिन द्वारी का जाते हुए मुनी उत्तंक के आश्रम में आ पहुचे मुनी ने उन्हें देखते ही कटू शब्द कहना प्रारम किया आप इतने महा ज्यानी और सामर्थ्यवान होकर भी युद्ध नहीं रोक सके आपको उसके लिए साप दे दूं तो क्या यह उचित ना होगा भगवान कृष्ण हसे और बोले महा मुनी किसी को ज्यान दिया जाए समझाया गुझाया और रास्ता दिखाया जाए तो भी वह विपरित आचरण करे तो इसमें ज्यान देने माले का क्या दोश यदि मैं स्वयम ही सब कुछ कर लेता तो संसार के इतने सारे लोगों की क्या वशक्ता थी मुनी का क्रोध सांत ना हुआ लगता था वे मानेंगे नहीं शाप दे ही देंगे तब भगवान पृष्ण ने अपना विराठ रुप दिखा कर कहा महमुनी मैंने आज तक किसी का अहित नहीं किया निश्पाप व्यक्ती चट्टान की तरह सुद्रड होता है आप साप दे कर देख ले मेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा हाँ आपको किसी वर्दान की आवशक्ता हो तो हमसे आवश्य मांग ले उत्तंक ने कहा तो फिर आप ऐसा करे किस मरुस्थल में भी जल व्रिष्टी हो और यहां भी सर्वत्र भरा भरा हो जाए विश्ण ने कहा तथास्पू और वे वहाँ से आगे बढ़ गए महामुनी उत्तंक एक दिन प्रातह कालिन भ्रमण में कुछ दूर तक निकल गए दिन चड़ते ही धूल भरी आन्धी आ गई और मुनी मरुस्थल में भटक गए जब मरुदगणों का कोप शान्त हुआ तब उत्तंक ने अपने आपको निर्जन मरुस्थल में पढ़ा पाया धूब दप रही थी प्यास के मारे उत्तंक के प्राण निकलने लगे तब महामुनी उत्तंक ने देखा चमडे के पात्र में जल ये एक चांडाल सामने खड़ा है और पानी पीने के लिए कह रहा है उत्तंक उत्तेजी धोड़े और बिगड़ कर बोले शुद्र मेरे सामने से खट जा नहीं तो अभी साप देकर धश्म कर दूँगा चांड डालोकर तू मुझे पानी पिलानी आया है उन्हें साथ साथ कृष्ण पर भी क्रोध आ गया मुझे उस दिन मुर्ख बना कर चले गया पर आज उत्तंक के क्रोध से बचना कधिन है जैसे ही साप देने के लिए उन्होंने मुख खोला कि सामने भगवान श्रकृष्ण दिखाई दिये क्रिश्ण ने पूछा नाराज नहों महामुनी आप तो कहा करते हैं कि आत्मा ही आत्मा है आत्मा ही इंद्र और आत्मा ही साक्षात परमात्मा है पिर आप भी बताईए किस चांटाल की आत्मा में क्या इंद्र नहीं थे यह इंद्र ही थे जो आपको अम्रित पिलाने आये थे पर आपने उसे धुकरा दिया बताईए अब मैं आपकी कैसे सहता कर सकता हूँ यह कहकर भगवान श्रकृष्ण भी वहां से अद्रिश्य हो गये और वह चांटाल भी मुनी को बड़ा पस्ट अताप हुआ उन्होंने अनुभव किया कि जाती गुल और योग्यता के अभिमान में डूबे हुए मेरे जैसे व्यक्ति ने सास्प्रज्यान को जब हारिक नहीं बनाया तो फिर यदि कौर्वो पांडवों ने श्रीकृष्ण की बात को नहीं माना तो इसमें उनका क्या दोश महापुरुष केवल मार्ग दर्शन कर सकते हैं यदि कोई उस प्राप्त ज्यान को आचरण में ना लाए औ इसमें उनका क्या दोश मित्रों आपको आज की जानकारी कैसी लगी आप अपने विचार हमें कमेंट करके जरूर बताए और इस वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें आप सबको राधे राधे